शुक्रवार 19 अप्रल 2024 आज का पंचांग, शुब मुहूर्त और राहुकाल का समय तुदे पंचांग, शुक्रवार 19 अप्रल 2024 को चैत्रमाह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथी है इस तिथी पर चंद्रमा सिंग राशी में मौजूद होंगे प्रति दिन का पंचांग देखने के लिए फेस्बुक, इंस्टाग्राम और वाट्सअप चैनल फॉलो करें 19 अप्रल 2024 का दैनिक पंचांग, आज का पंचांग, 19 अप्रल 2024 को चैत्रमाह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथी है इस तिथी पर मघा नक्षत्र और वृद्धी योग का सयोग रहेगा दिन के शुब मुहूर्ट की बात करें तो शुक्रवार को अभिजीत मुहूर्ट 11 बज के 47 मिनट 12 बज के 38 मिनट मिनट तक है रहुकार 10 बज के 38 मिनट 12 बज के 13 मिनट मिनट तक रहेगा चंद्रमा सिंग राशी में मौजूद रहेंगे हिंदू पंचांग को वैदिक पंचांग के नाम से जाना जाता है पंचांग के माध्यम से समय और काल की सटीक गन्ना की जाती है पंचांग मुख्य रूप से पांच अंगों से मिलकर बना होता है ये पांचांग तिथी, नक्षत्र, वार, योग और करण है यहां हम दैनिक पंचांग में आपको शुब महूर्त, राहुकाल, सूर्योदे और सूर्यास्त का समय तिथी, करण, नक्षत्र, सूर्योदे और चंद्रग्रह की स्थिती, हिंदुमास और पक्षादी की जानकारी देते हैं विज्यापन आपकी राशिफल यूट्यूब चैनल एक बार जरूर देखें तिथी, एकादशी, रात के आठ बज के छे मिनट तक नक्षत्रमघा, दस बज के तिरपन मिनट तक प्रथम करण वनिजा, छे बज के 47 मिनट तक अध्विती यूट्यूदे रात के आठ बज के छे मिनट तक पक्षुक्लवार, शुक्रवार, योग व्रिद्धी 25, 41 तक 54 मिनट सूर्यास्ट शाम के 6 बज के 31 मिनट चंद्रमा सिंग राहुकाल 10 बज के 38 मिनट घटाव 12 बज के 13 मिनट विक्रमी समवत 2081 शक समवत 1944 मासचेतर शुब मुहूरत अभिजीत 11 बज के 47 मिनट घटाव 12 बज के 38 मिनट पंचांद के 5 अंग, तिथी, हिंदू काल गन्ना के अनुसार, चंद्र रेखांक को सूर्य रेखांक से 12 अंशू उपर जाने के लिए जो समय लगता है, वो तिथी कहलाती है एक माह में 30 तिथियां होती हैं और ये तिथियां दो पक्षों में विभाजित होती हैं शुक्ल पक्ष की आखिरी तिथी को पूर्णिमा और कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथी अमावस्या कहलाती है तिथी के नाम प्रतिपदा द्वितिया, तृतिया, चतुर्थी, पंचमी, शश्ठी, सप्तमी, आश्टमी, नवमी, दश्मी, एकादशी, ध्वादशी, त्रयोदशी, चतुरदशी, अमावस्या पूर्णिमा नक्षत्र आकाश मंडल में एक तारा समूव को नक्षत्र कहा जाता है इसमें 27 नक्षत्र होते हैं और 9 ग्रहों को इन नक्षत्रों का स्वामित्व प्राप्थ है 27 नक्षत्रों के नाम अश्विन नक्षत्र, भरनी नक्षत्र, कृतिका नक्षत्र, रोहिनी नक्षत्र, मृग्षिरा नक्षत्र, आर्द्रा नक्षत्र, पुनर्वसु नक्षत्र, पुष्य नक्षत्र, आशलेशा नक्षत्र, मघा नक्षत्र, पूर्व फालगुनी नक्ष उत्तरा फालगुनी नक्षत, हस्त नक्षत, चित्रा नक्षत, स्वाती नक्षत, विशाखा नक्षत, अनुराधा नक्षत, जेश्ठा नक्षत, मूर नक्षत, पूर्वा शाडा नक्षत, उत्तरा शाडा नक्षत, श्रवन नक्षत, घनिष्ठा नक्षत, शत्भेशा उत्तरा भद्रपद नक्षत्र, रिवती नक्षत्र, वार, वार का आशे दिन से हैं, एक सप्ताह में साथ वार होते हैं, ये साथ वार ग्रहों के नाम से रखे गए हैं, सुमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, योग, नक्ष पर बनने वाले 27 योगों के नाम विश्कुम, प्रीती, आयुश्मान, सौभाग्या, शोभन, अतिगन, सुकर्मा, ध्रिती, शूल, गंड, वृद्धी, ग्रुव, व्याघात, हर्शन, वज्र, सिध्धी, व्यातिपात, वर्यान, परेग, शिव, सिधा, साध्य, शुब, ब्रह्म, इंद्र और वैधरिती, करण, एक तिथी में दो करण होते हैं, एक तिथी के पूरवार्ध में और एक तिथी के उत्तरार्ध में, ऐसे कुल ग्यारा करण होते हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं, बव, बालव, कॉलव, तैतिल, गर, बनिज, विष्टी, शकुनी, चतुषपाद, नाग और किस्तोग्न, विष्टी करण को भद्रा कहते हैं और भद्रा में शुबकार्य वर्जित माने गए हैं, ऐसे ही जियोतिश, दैनिक पंचांग, राशिफल, त्योहार और सनातन धर्म की अन्य महत्वपूर्ण जानकारी के लिए, जियोतिश के सभी चलत्स और ट्रैंडिंग खबरों के लिए आपकी राशिफल चैनल को सब्सक्राइब करें, तथा अपनी किसी भी विज्यापन के लिए हमारे चैनल से संपर्त करें, आपका दिन शुब हो अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें धन्यवाद, अगर यह वीडियो आप